ये घरेलू नुश्खा आपके सभेद बालों को केवल 15 मिनट में कर देगा हमेशा के लिए काला काले मजबूत बाल हर किसी को पसंद होते हैं फिर चाहे वो लड़का हो या फिर लड़की हर कोई चाहता है कि उसके बाल भी काले और मजबूत हो क्योंकि अगर बाल काले और मजबूत होते हैं तो खुपसूरती और भी ज़्यादा बढ़ जाती है लेकिन न चाहते हुए भी पोशक तत्यों की कमी की वज़ा से बाल कमजोर और सभिद हो जाते हैं बाल कमजोर और सभिद होने की वज़ा खुपसूरती खराब हो जाती है बाल और भी ज़्यादा खराब सफेद और ज़रते बालों की समस्या से छुटकारा पाने के लिए कई सारे लोग अलग अलग तेल का इस्तमाल भी करते हैं लेकिन उन तेल से बालों को खायदे नहीं बलकि नुक्सान ही होता है क्योंकि अलग अलग तेल का इस्तिमाल करने की वज़ा से बाल और भी ज़्यादा खराब हो जाते हैं और बालों पर साइट इफेक्ट भी होता है इसलिए कभी भी ज़्यादा अलग अलग तेल इस्तिमाल नहीं करना चाहिए बालों को सभिद और मजबूत करने के लिए आज हम आपको एक ऐसी चीश के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे इस्तिमाल करके आप अपने बालों को काले और मजबूत करवाएंगे आज हम आपको जिस चीश के बारे में बताने जा रहे हैं उस चीज का नाम है नीम का पत्ता अगर आप भी अपने बालों को सभित और मजबूत पाना चाहते हैं तो पचीस ग्राम नीम के पत्तियों को अच्छे से धूप में सुखा लें और सुखाने के बाद इन पत्तियों को मिकसर में फीश कर पाउडर बना ले नीम की पत्तियों का पाउडर बनाने के बाद 250 ग्राम नारियल के तेल में नीम की पत्तियों का पाउडर बिलाएं और दोनों को अच्छे से गर्म कर लें दोनों को अच्छे से गर्म करने के बाद इस तेल को शीशी में भरकर रख लें और रोजाना राप को सोते समय इस तेल को अपने बालों में लगाएं ऐसा रोजाना बीच दिनों तक करने से आपके सफेद बाल काले तो होंगे ही और साथे साथ मजबूत भी हो जाएंगे क्यूरेन हेल्थ डेक्स से बिनितिदाएक रिपोर्ट